नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करते हैं दर्शन शास्त्र की cartesian method पर पढ़ हम रहे थे और डेकार्ट द्वारा दिया गया संदेह विधि की बात हम कर रहे थे। अब देखते हैं आगे चलते हैं। अब जो है ईश्वर के अस्तित्व की बात चल रही थी डेकार्ट के अनुसार। अब देखते हैं कि आत्मा के पास जो है दो प्रकार का विज्ञान पाया जाता है। दो प्रकार के विज्ञान की बात हम कर रहे थे। अब चलते हैं दो प्रकार के विज्ञान कौन कौन से हैं। सबसे पहले देखें सार्थक विज्ञान। कौन सा? सार्थक विज्ञान। ये विज्ञान वे विज्ञान हैं जो आत्मा के बाह्य कारणों द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। ये वो विज्ञान है जो आत्मा के बाह्य कारणों द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। काल्पनिक विज्ञान सेकंड, ये वे विज्ञान हैं जो जिन्हें आत्मा स्वयं उत्पन्न करती है। आत्मा आत्मा के बाह्य कारणों द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं, सार्थक विज्ञान हो गया, और आत्मा स्वयं जो है उत्पन्न करती है वो काल्पनिक विज्ञान हो गया। अब सार्थक विज्ञान दो प्रकार के होते हैं। सार्थक विज्ञान जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। जन्मजात विज्ञान सबसे पहला, जन्मजात विज्ञान आत्मा में जन्म से ही विद्यमान होते हैं, वो आत्मा की स्वाभाविक शक्ति के अनुसार धीरे धीरे व्यक्ति को ज्ञात हो जाते हैं। स्वाभाविक शक्ति के अनुसार धीरे धीरे जो व्यक्ति को ज्ञात हो जाते हैं। आगंतुक विज्ञान, आगे अगला प्रकार कौन सा है? आगंतुक विज्ञान। ये विज्ञान वे विज्ञान हैं जो आत्मा में संसार की सीमित वस्तुओं द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। ये जो है वो है विज्ञान है जो आत्मा में संसार की सीमित वस्तुओं द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं, सीमित वस्तुओं द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। डेकार्ट के अनुसार ईश्वर का ज्ञान विज्ञान जो है सार्थक वो जन्मजात विज्ञान है। डेकार्ट के अनुसार जो है ईश्वर का विज्ञान जो है सार्थक वो जन्मजात विज्ञान है। डेकार्ट ने ईश्वर अस्तित्व को प्रमाणित करने के लिए कुछ तर्क भी दिए हैं। कौन से तर्क दिए? सबसे पहले बात करें सत्तामूलक युक्ति। सत्तामूलक युक्ति को देखें, डेकार्ट के अनुसार ये ईश्वर की सत्ता को प्रमाणित करने के लिए। इस युक्ति में डेकार्ट ने ईश्वर के ज्ञान मात्र के आधार पर उसकी सत्ता को प्रमाणित किया। ईश्वर के जो ज्ञान है, ईश्वर का जो ज्ञान है उसके मात्र आधार पर जो है उसकी सत्ता को प्रमाणित किया है। इस युक्ति का सार ये है कि हमारे मस्तिष्क में पूर्णता का विचार विद्यमान है। हमारे मस्तिष्क में पूर्णता का विचार विद्यमान है, तभी हम लोग संसार में अपूर्णताएं खोजते हैं। इन्होंने कहा कि हमारे मस्तिष्क में पूर्णता का विचार है, पूर्णता का, तभी तो हम संसार में अपूर्णताएं खोजते हैं। ठीक है, यदि हमारे मस्तिष्क में पूर्णता का विचार है तो ये विचार उसने दिया होगा। हमारे मस्तिष्क में पूर्णता का विचार है, हम अपूर्णताएं खोजते हैं संसार में, तो डेकार्ट ये कहता है कि हमारे मस्तिष्क में पूर्णता का विचार है तो हमारे मस्तिष्क में ये पूर्णता का विचार किसने डाला? जिसने भी डाला होगा वो स्वयं पूर्ण होगा, यानी वो स्वयं परिपूर्ण होगा। ठीक है, सर्वज्ञाता कहता है ना, सर्व सर्वसंपन्न, हम्म, यानी सर्वसंपन्न। अगर हमें जो है पूर्णता का ज्ञान है तभी हम संसार में अपूर्णताएं खोजते रहते हैं। हमें भाई, हम तभी तो कमियां देखते हैं, अपूर्णताएं देखते हैं। अब अब हमें अगर पूर्णता किसी ने डाली है तो जाहिर सी बात है जिसने डाली है वो भी क्या होगा, पूर्ण होगा। ठीक है, तो इस संसार में यदि पूर्ण को ढूंढने निकलें कहाँ तक जाओगे? यदि हम संसार में पूर्णता को ढूंढने निकलें तो अंत में हमें ईश्वर तक रुकना होगा और इस कारण ईश्वर का अस्तित्व है, ये डेकार्ट कहता है। सेकंड है अनुभाविक युक्ति। अगली है अनुभाविक युक्ति। इस युक्ति के अनुसार प्रत्येक कार्य का कोई ना कोई कारण होता है। जाहिर सी बात है, बिना जो है कारण के कोई कार्य नहीं होता, कारण सबके पीछे होता है। वो कारण कभी-कभी कार्य से न्यून नहीं हो सकता। कारण जो होता है कार्य से न्यून नहीं हो सकता, कारण हमेशा कार्य से छोटा नहीं होगा। ठीक है, ये सारा संसार एक कार्य है, बिल्कुल इस संसार क्या है, कार्य है, और इसका कारण कोई बड़ा ही होगा। इसका कारण क्या होगा, बड़ा ही होगा। संसार बड़ा है, ठीक है, संसार, ये सारा संसार एक कार्य है। अब इस कार्य का कोई ना कोई कारण होगा, और कारण हमेशा क्या है, ये कारण कि ये डेकार्ट कह रहा है कि कारण बड़ा होगा, और बड़े को अगर हम खोजने निकलें तो हमें अंत में ईश्वर पर रुकना होगा। बड़े को खोजने निकले तो हमें ईश्वर तक रुकना होगा, अतः ईश्वर का अस्तित्व है। अगला है अगला है संस्कृति मूलक युक्ति। संस्कृति मूलक देखें इसको, कॉस्मोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट देखें, यानी कि संस्कृति मूलक युक्ति ये क्या है, इसको देखते हैं। इस युक्ति में कार्य कारण श्रृंखला के आधार पर ईश्वर अस्तित्व को प्रमाणित किया गया। कार्य कारण श्रृंखला वही कार्य की कारण की, बिना कारण के कोई कार्य नहीं हो सकता। उसी श्रृंखला को ढूंढने निकले तो हमें अंत में ये श्रृंखला जो है ईश्वर तक जाएगी, तो यही ईश्वर का जो अस्तित्व को प्रमाणित करता है। अब डेकार्ट दर्शन में द्रव्य गुण व पर्याय क्या है ये देखते हैं। द्रव्य गुण व पर्याय क्या है ये देखते हैं डेकार्ट दर्शन में। सबसे पहले देखें द्रव्य। द्रव्य क्या, डेकार्ट के अनुसार द्रव्य वो है जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है। डेकार्ट क्या कहता है, द्रव्य वो है जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है और जो अपने अस्तित्व व चिंतन के लिए औरों से अपेक्षा नहीं रखता। जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है, औरों से जो है अपेक्षा नहीं रखता चिंतन के लिए, अस्तित्व के लिए, वो है द्रव्य। डेकार्ट ने द्रव्य की जो परिभाषा दी है उसके अनुसार तो।
एकमात्र ने जो है ईश्वर के अलावा द्रव्य मान लिया। चित्त वो अचित द्रव्य कैसे हो सकते हैं, क्योंकि ये तो अपने अस्तित्व चिंतन के लिए ईश्वर पर निर्भर करते हैं। डेकार्ट ने परेशानी से बचने के लिए द्रव्य को फिर क्या किया, दो भागों में बांट दिया। दो भाग कौन से, पर द्रव्य और अपर द्रव्य। पर द्रव्य ईश्वर को बता दिया और अपर द्रव्य चित्त व अचित्त को बता दिया। चित्त व अचित्त को पर अपर द्रव्य बता दिया, पर द्रव्य जो बता दिया ईश्वर को बता दिया। अब देखिए गुण क्या है, एट्रीब्यूट देखें, गुण क्या है। डेकार्ट के अनुसार गुण द्रव्य का वो धर्म है, धर्म धारण करना धर्म, द्रव्य का वो गुण है, वो धर्म है जिसे द्रव्य को नष्ट किए बिना उससे अलग नहीं किया जा सकता। द्रव्य का वो गुण है, द्रव्य का गुण क्या है, गुण है द्रव्य का वो धर्म है, धर्म है द्रव्य का, जिसे आप द्रव्य को अगर नष्ट किए बिना उससे अलग नहीं कर सकते। द्रव्य को नष्ट किए बगैर आप अलग नहीं कर सकते धर्म को। डेकार्ट कहता है, डेकार्ट कहता है कि मैं ईश्वर में अनेक गुण होते हैं। डेकार्ट कहता है कि ईश्वर में जो है अनेक गुण होते हैं, पर हम केवल दो ही गुणों को जान सकते हैं। कौन से दो गुण हैं? एक चैतन्य, एक विस्तार। और चित्त का मूल कारण, मूल गुण क्या है? चित्त का मूल गुण हो गया चैतन्य, वो अचित का हो गया विस्तार। ठीक है, चित्त का क्या हो गया, मूल गुण हो गया चैतन्य, वो अचित का विस्तार हो गया। अगला है पर्याय। पर्याय देखें, पर्याय जो है, पर्याय द्रव्य का वो धर्म है। पर्याय क्या है? द्रव्य का वो धर्म है जिसका गुण के बिना कोई अस्तित्व नहीं हो सकता। द्रव्य का वो धर्म है जिसके, जिसका जो है गुण के बिना, गुण के बिना कोई अस्तित्व नहीं हो सकता। चैतन्य के पर्याय भावना, संवेग, इच्छा आदि हैं और विस्तार के पर्याय क्या है? गति, स्थान, आकृति। ठीक है, अब डेकार्ट दर्शन में जो है द्वैतवाद क्या है वो देखते हैं। द्वैतवाद, डेकार्ट दर्शन में द्वैतवाद क्या है, ड्यूलिज्म क्या है वो देखते हैं। द्वैतवाद, डेकार्ट ने चित्त व अचित्त को द्रव्य की श्रेणी में रखा। किसमें रखा? द्रव्य की श्रेणी में रखा। यदि डेकार्ट की द्रव्य की परिभाषा अगर हम माने तो उसके अनुसार चित्त जो कि आत्मा है, अचित्त जो कि शरीर है, में कोई संबंध स्थापित नहीं होना चाहिए। ठीक है, पर यही डेकार्ट दर्शन का द्वैतवाद था जो उसके पतन का कारण बना।
डेकार्ट का क्रिया प्रतिक्रियावाद क्या है ये देखते हैं। दर्शन डेकार्ट का जो है दर्शन का क्रिया प्रतिक्रियावाद क्या है। डेकार्ट दर्शन में जो है आत्मा व शरीर के मध्य संबंध स्थापित नहीं होता। डेकार्ट दर्शन में आत्मा व शरीर के मध्य संबंध स्थापित नहीं होता, किंतु डेकार्ट ने क्रिया प्रतिया प्रतिक्रियावाद के नियम के द्वारा आत्मा व शरीर में संबंध स्थापित किया। वो क्या कहता है कि मस्तिष्क में पीनियल ग्रंथि होती है। मस्तिष्क में क्या होती है? पीनियल ग्रंथि होती है, जिसके द्वारा आत्मा व शरीर में संबंध स्थापित होता है। डेकार्ट दर्शन में आत्मा व शरीर में गहरा संबंध नजर नहीं आता। ये संबंध जो है कार चालक व कार के संबंध की तरह ही है। अब आगे देखें, डेकार्ट की आत्मा व शरीर के कौन करता है? ईश्वर। डेकार्ट के के गए थे पीनियल ग्रंथि का, उनके शिष्यों ने कहा कि ईश्वर संबंध स्थापित करता है, आत्मा वो शरीर का। तो ये डेकार्ट दर्शन होता है पूरा। मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही। आपसे निवेदन, ऐसे ही प्यार बनाए रखें अपना। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।